गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आप सभी कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज हम अपनी उत्तर पुस्तिका में कुछ अभ्यास कार्य करेंगे। तो बच्चों, हम अपनी उत्तर पुस्तिका खोलते हैं। तो उत्तर पुस्तिका के जो पेज है उसके लेफ्ट साइड में सबसे पहले हम डेट लिखेंगे। आज की डेट है 17 अप्रैल 2021। तो हम जैसा मैंने लिखा है आप लिखेंगे 17/4/21 और राइट साइड पे हम क्लास वर्क लिखेंगे CW। तो मेरा सभी माता-पिता से ये अनुरोध है, जैसे कि मैंने इस पेज पर पहले से ही लिख के रखा हुआ है, आप सभी को भी अपने बच्चों को इसी प्रकार से लिख के देना है। तो बच्चों, अब हम अब अपना अभ्यास कार्य शुरू करते हैं। दो अक्षर के शब्द जोड़कर लिखिए। इसमें हमें कुछ अक्षर दिए गए हैं और उन अक्षरों को जोड़कर हमें नया शब्द बनाना है। तो बच्चों, पहला अक्षर है फ, दूसरा है ल। तो हम इन्हें जोड़ जोड़कर लिखते हैं फ ल फल। इसी तरीके से दूसरा अक्षर पढ़ते हैं म और ये अक्षर है ग। अब हम इन्हें जोड़कर लिखते हैं म ग मग। नेक्स्ट ख त। हम इन्हें जोड़कर लिखते हैं ख त खत। ये बन गया खत। आप सभी को बहुत ही साफ सुथरी हैंडराइटिंग में इसको लिखना है। अब अगला अक्षर है न, ये है ट। तो अब हम इन्हें जोड़कर लिखते हैं न ट नट। ये बन गया नट। अब अगले अक्षरों पर चलते हैं। प ढ़ को जोड़कर लिखते हैं प ढ़ पढ़। अगला पढ़ते हैं अक्षर स, ये दूसरा अक्षर है र। इन्हें जोड़कर देखते हैं क्या शब्द बनेगा। स र सर।
अब हम नेक्स्ट पेज पे कुछ काम करते हैं। तो उसमें भी सबसे पहले लेफ़्ट साइड पर हम डेट लिखेंगे सेवनटीन फोर ट्वेंटी वन और राइट साइड में क्लास वर्क लिखेंगे सी डब्ल्यू। तो स्टूडेंट्स, जो अब नेक्स्ट हमारा जो अभ्यास है वो है दो अक्षर वाले शब्द लिखिए। मेरा सभी माता पिता से अनुरोध है कि वो बच्चों को, जैसे मैंने ये लाइन खींची हुई है और ये नंबर्स लिखे हुए हैं, आप सभी बच्चों को पहले से ही ये लाइन खींच के और ये नंबर्स लिख के दें और आपको इन सभी शब्दों को बच्चों को बोल बोल कर लिखवाना है और बच्चे भी ये शब्द बोलेंगे और लिखेंगे। तो पहला शब्द है नल। तो हम लिखते हैं पहला शब्द न ल नल। अब दूसरा शब्द लिखते हैं मन। म न मन। जो तीसरा शब्द हमें लिखना है वो है चल। च ल चल। इसके बाद हम लिखेंगे खग। ख ग खग। इसके बाद हम लिखेंगे वक। व क वक। इसके बाद जो शब्द हमें लिखना है वो है बस। ब स बस। इसके बाद हम लिखेंगे सच। स च सच। जो हमारा नेक्स्ट शब्द है वो है थक। इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे थ क थक। तो नेक्स्ट हमारा जो शब्द है हट। ह ठ हट। फिर प त्र पत्र। जो नेक्स्ट हमारा शब्द है वो है रथ। र थ रथ। इसके बाद जो हम लास्ट वर्ड लिखेंगे चढ़। च ड़ चढ़। मैं आशा करती हूँ आप सभी को ये अभ्यास कार्य समझ में आ गया होगा। तो सभी बच्चों अपना टाइम से सभी कार्य कंप्लीट करके इसको सबमिट कर दीजिए। Good bye.